हेलो साथियों, एक छोटा सा टॉपिक है अपना राजस्थान की कला संस्कृति के अंतर्गत ही राजस्थान के प्रमुख मंदिर। तो चूँकि दक्षिणी भारत में अभी एक आंदोलन सा चल रहा है मंदिरों को सरकार से फ्री करवाने के लिए, उस हिसाब से जो मंदिर वाला टॉपिक है वो भी थोड़ा सा महत्वपूर्ण रहेगा अपना। तो मंदिर अपने राजस्थान के जितने भी प्रमुख मंदिर हैं उनके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। छोटा सा वीडियो है, आप अगर ध्यान से समझेंगे तो सारी की सारी चीज़ें हमने लगभग इतिहास में कवर की हैं, सारे मंदिरों के नाम लगभग आए हैं। लेकिन एक बार साथ का साथ पूरा वर्गीकरण, मतलब कि केवल मंदिर वाला टॉपिक लेकर अगर हम बात करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ पाएँगे और परीक्षा में अपना जो प्रश्न है वो गलत नहीं हो, ऐसी संभावना रहेगी। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले राजस्थान के प्रमुख मंदिर, फेमस टेम्पल ऑफ राजस्थान, इसमें किराड़ू के मंदिर। तो किराड़ू क्षेत्र है वो बाड़मेर में है, किराड़ू बाड़मेर ऐसा हम याद रखते हैं। इसके बारे में और भी जो विशेषताएं हैं उसमें जैसे पुराना नाम है वो किरात कूप है, और निर्माता या जो किरात कूप कूप शब्द है वो किन राजाओं से, किस वंश से संबंधित है, तो परमार से, परमारों की राजधानी थी ये। और यहाँ जितने भी किराड़ू के मंदिर हैं वहाँ पर मंदिर हैं उनमें मुख्य मंदिर है वो सोमेश्वर का है। और इसका ही उपनाम है राजस्थान का खजुराहो। मूलतः खजुराहो मध्य प्रदेश में है, जहाँ कामशास्त्र से संबंधित मूर्तियाँ होने के कारण उसको खजू मतलब कि राजस्थान का खजुराहो कहते हैं किराड़ू को, किराड़ू बाड़मेर। और यदि बात की जाए कि ये जो मंदिर है किराड़ू के, शैली कौन सी है इनकी, तो नागर शैली आप याद रखेंगे। मुख्यतः जो नागर शैली है वो मध्य प्रदेश में इससे, इस शैली से संबंधित मंदिर बने हैं, इसकी शैली भी नागर शैली कहलाती है। सूर्य मंदिर झालरापाटन झालावाड़, सात सहेलियों का मंदिर भी कहते हैं। और कर्नल जेम्स टोड ने अपनी जो पुस्तक है annals and antiquities of Rajasthan में चार भुजा मंदिर कहा है इसको। और लोग बाग पद्मनाभ मंदिर भी कहते हैं, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन जैसा है, लेकिन मूलतः ये जो मंदिर है वो सूर्य मंदिर है, झालरापाटन का है। सात सहेलियाँ, सहेलियों की बाड़ी उदयपुर में है और सात सहेलियों का मंदिर है वो झालरापाटन में है, ऐसे याद रखना है। चार भुजा मंदिर कहाँ है कर्नल जेम्स टोड ने, तो कभी-कभी ऐसे मतलब कि एडवांस प्रश्न पूछ सकते हैं, थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। अर्थुणा बांसवाड़ा के मंदिर, तो ये भी परमारों की राजधानी थी और मुख्य जो मंदिर है वो हनुमान जी का है। यहाँ जो मंदिर बने हैं वो ग्यारहवीं और बारहवीं सदी के बने हुए हैं। और अर्थुणा के जो मंदिर हैं उनको कहा जाता है वागड़ का खजुराहो। तो राजस्थान का खजुराहो किराड़ू और वागड़ का खजुराहो है तो अर्थुणा।
रणकपुर पाली के जैन मंदिर, तो इसमें जो शासन थे जिनके समय ये मंदिर बने थे वो कुंभा है और निर्माता है धरणक शाह। मुख्य मंदिर चौमुखा मंदिर है जिसके जो शिल्पी हैं वो देपा हैं, देपाक। और मंदिर में चौदह सौ चौवालीस खंभे हैं, अतः खंभों का अजायब घर उसको कहा जाता है, रणकपुर जैन मंदिर पाली। मंदिर के पास एक मंदिर और है जिसका नाम है नेमिनाथ मंदिर और उसका उपनाम है वेश्याओं का मंदिर, ऐसा कहा जाता है। तो आप याद रखेंगे नेमिनाथ मंदिर, ये भी रणकपुर जैन मंदिर से ही संबंधित है। देलवाड़ा के जैन मंदिर, तो देलवाड़ा कहाँ है? सिरोही में। तो देलवाड़ा और रणकपुर में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों जगह जैन मंदिर है। देलवाड़ा सिरोही में है और यहाँ पर दो अलग अलग मंदिर हैं जिनमें एक विमल विमल सिंह लिखा है, कुछ जगह विमल वसई आता है, वो भी सही है। निर्माण भीमशाह द्वारा 1031 ईस्वी में किया गया था। और नेमिनाथ मंदिर है वो धवल के मंत्री तेजपाल और वास्तुपाल उनके द्वारा करवाया गया था। और नेमिनाथ मंदिर है, इसका उपनाम है देरानी जेठानी का मंदिर। तो याद रखना है, कहीं टेक्निकल प्रश्न बाई चांस में भी बना लिया गया कि देवरानी जेठानी का मंदिर कहाँ है, तो देलवाड़ा में है, सिरोही में। पुष्कर मंदिर, तो पुष्कर अजमेर में है, ये आप जानते हैं। और ब्रह्मा जी का मंदिर यहाँ की जो सबसे खास याद रखना है, निर्माता है गोकुलचंद पारीक, राजा नहीं है, एक सामान्य पुरोहित द्वारा बनाया गया मंदिर है, तो आपको पक्का याद रखना है। मेला कब लगता है? कार्तिक पूर्णिमा को। पास में ही सावित्री माता का मंदिर भी है, रंगनाथ मंदिर भी है। और रंगनाथ मंदिर की जो शैली है वो दक्षिणी भारत की शैली है, द्रविड़ शैली। पुष्कर को कोंकण तीर्थ या पंचम तीर्थ भी कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तीर्थों का मामा भी कहा जाता है। ब्रह्मा जी के अन्य मंदिरों में आसोतरा बाड़मेर और छींच बांसवाड़ा, ब्रह्मा जी के तीन ही मंदिर हैं। वैसे तो एक ही कहा जाता है कि दुनिया का एकमात्र मंदिर है, लेकिन छोटे मंदिर हैं, आसोतरा बाड़मेर में है और छींच बांसवाड़ा याद रखने हैं आपको। एकलिंग जी मंदिर कैलाशपुरी उदयपुर नागदा के पास में है और निर्माता बप्पा रावल हैं, सदी आठवीं है। सहस्त्रबाहु जिसे सास बहू का मंदिर भी कहते हैं, इसी का अपभ्रंश है सहस्त्रबाहु का, नागदा उदयपुर में। नौ ग्रहों का मंदिर किशनगढ़ अजमेर में है, नवग्रह मंदिर। सांवलिया जी मंदिर मंडफिया चित्तौड़ और चोरों का मंदिर भी कहते हैं, याद रखना है। कपिल मुनि का मंदिर कोलायत बीकानेर में है, कार्तिक पूर्णिमा को मेला लगता है। और जो कपिल मुनि है उनका संबंध है वो सांख्य दर्शन से है। अंबिका माता जगत अंबिका कहते हैं, उदयपुर में है। मेवाड़ का खजुराहो कहते हैं, तो तीन खजुराहो हो गए हैं, राजस्थान का खजुराहो, फिर वागड़ का खजुराहो और मेवाड़ का खजुराहो, तीनों का ध्यान रखेंगे। अंबिका माता या जगत अंबिका है वो मेवाड़ का खजुराहो है। राजस्थान का मिनी खजुराहो भी कहते हैं। अब यहाँ मिनी शब्द भी आ गया और राजस्थान के साथ आ गया, राजस्थान का खजुराहो और राजस्थान का मिनी खजुराहो।
कंसुआ मंदिर कोटा में है। मौर्य राजा धवल ने शिव मंदिर बनाया था, जिसमें एक हज़ार शिवलिंग है, बहुत बड़ा मंदिर है। गुप्तेश्वर महादेव का मंदिर भी है और जिसके दर्शन हम नहीं कर सकते हैं। शीतलेश्वर महादेव, इसके बारे में जो खास बात है यह है यह राजस्थान का प्राचीनतम तिथि युक्त मंदिर है। सबसे पुराना बना हुआ ऐसा मंदिर जिस पर तिथि अंकित है, हम पता लगा सकते हैं कि यह कब का बना है तो। और तिथि भी आपको याद रखनी है सिक्स एट नाइन ईस्वी में, छः सौ नेवासी, झालावाड़ में है यह। और कर्नल टोड ने झालरापाटन के बारे में जब चर्चा की थी अपनी पुस्तक में, वहाँ उन्होंने घंटियों का शहर कहा, क्योंकि चारों तरफ मंदिर है, शाम का जैसे आरती का समय होता है तो घंटियाँ झालरें वगैरह बाजती हैं, तो एकदम से उनको लगा कि यही लिखना चाहिए और उन्होंने घंटियों का शहर इसको कह दिया। महामंदिर जोधपुर में है, मानसिंह द्वारा निर्मित है और नाथ संप्रदाय का राजस्थान में सबसे बड़ा मंदिर है। सिरे मंदिर जालोर में है और इसका भी निर्माता है वो जोधपुर नरेश मानसिंह ही है। ये भी नाथ संप्रदाय से संबंधित है। बांडा शाह जैन मंदिर बीकानेर में पांचवें तीर्थंकर सुमतिनाथ का मंदिर है और जब इसका निर्माण हुआ था उस समय जो नींव है उसमें पानी की जगह घी का उपयोग किया गया। आज भी ऐसा कहते हैं वहाँ जाने वाले की वहाँ घी की खुशबू आती है। सतबीस देवरी चित्तौड़गढ़ ग्यारहवीं सदी के जैन मंदिर है। सतबीस देवरी कई बार आया हुआ भी है प्रश्न। सतबीस का मतलब सत्ताईस मंदिरों का समूह है और ये चित्तौड़गढ़ में है, ऐसा याद रखेंगे। और यहाँ थोड़ा सा नाम में कंफ्यूजन है, इसमें ठंड देवरा लिख दिया है, नाम होना चाहिए भंड देवरा। तो इसको आप जब नोट्स बनाएंगे तो सही कर लेंगे, नाम में इस प्रकार का शब्द आएगा भंड देवरा। हाड़ौती का खजुराहो कहते हैं, तो खजुराहो तो बहुत ही ज़्यादा हो गए हैं, याद रखने हैं सारे के सारे खजुराहो। हाड़ौती का खजुराहो है वो भंड देवरा है, यहाँ आप नाम थोड़ा सा सही कर लेंगे। अटरू बारह में है और मिनी खजुराहो इसको भी कहा जाता है। फूल देवरा मंदिर बारह में है, फूल देवरा मामा भांजा मंदिर भी इसको कहा जाता है। सोनी जी की नसियाँ अजमेर में है और लाल मंदिर भी कहते हैं इसको, मूलचंद सोनी इसके निर्माता, अठारह में इसका निर्माण हुआ था। कुछ और छोटी मोटी जानकारियां हैं, मतलब कि केवल नाम ही, जैसे खड़े गणेश मंदिर अगर पूछ लिया जाए तो कोटा में है, बाजना गणेश मंदिर पूछ लिया जाए तो सिरोही में है। इसी प्रकार सारणेश्वर महादेव की बात करें तो सिरोही में है। नाचना गणेश मंदिर की बात करें तो वो रणथंभौर में है और रणथंभौर में ही त्रिनेत्र गणेश, नाचना गणेश भी कहते हैं जिनको हम। हेरम्ब गणपति बीकानेर जूनागढ़ किले में है और जो भगवान गणेश की मूर्ति है वो शेर पर सवार है। रावण का मंदिर मंडोर, ऐसा कहा जाता है कि रावण की जो पत्नी है मंदोदरी, उसका पीहर है वो यहाँ था। श्रीमाली ब्राह्मण उनकी पूजा भी करते हैं। विभीषण मंदिर कैथून कोटा में है। खोड़ा गणेश, खड़ा गणेश अलग है, खोड़ा गणेश अलग है, अजमेर में है। रोकड़िया गणेश जैसलमेर में है। सालासर बालाजी चूरू दाढ़ी मूछ वाले बालाजी, बहत्तर जिनालय भीनमाल जालोर, मेहंदीपुर बालाजी दौसा एन एच इलेवन, पावापुरी जैन मंदिर सिरोही के पास है। नारायणी की जैन मंदिर अजमेर में है। बालापारी कुम नागौर कुम्हारी, यहाँ खिलौने चढ़ाए जाते हैं बालापरी नागौर में। मुछाड़ा महावीर है, घाणेराव पाली में है ये। और 33 करोड़ देवी देवताओं का मंदिर अगर आप देखना चाहते हैं तो जूनागढ़ बीकानेर में। और इन 33 करोड़ देवताओं की साल की अगर बात करें तो ये है मंडोर, अभय सिंह के द्वारा निर्मित मंडोर यानी कि जोधपुर में। इसी प्रकार से नीलकंठ महादेव मंदिर अलवर में है, अजय पाल के द्वारा निर्मित। मालासी भेरू का मंदिर, मालासी एक कस्बा है चुरू का, भेरू जी की मूर्ति है जो कि उल्टी लगाई गई है। खाटू श्याम जी, खाटू शिखर और बर्बरीक मंदिर भी इसको कहा जाता है। कल्याण जी का मंदिर डिग्गी, डिग्गी कल्याण जिनको बोलचाल में हम कहते हैं, टोंक में है। मालासी भेरू अभी हमने देख लिया। ऋषभ देव जी का मंदिर उदयपुर में है। पूरे देश में एकमात्र यही मंदिर है जहाँ सभी संप्रदाय और जाति यानी कि श्वेतांबर, दिगंबर, जैन, शैव, वैष्णव और भील लोग बाग सब हैं, उनके ये आराध्य हैं ऋषभ देव, याद रखना आपको। सिरियारी मंदिर पाली में है। जैन श्वेतांबर तेरापंथ के प्रथम आचार्य भिक्षु स्वामी भीखण की निर्माण स्थली है ये सिरियारी। मुकुंदरा का शिव मंदिर, मुकुंदरा हिल्स कहाँ है? कोटा में। स्वर्ण मंदिर पाली में बना हुआ है। वैसे स्वर्ण मंदिर अमृतसर में है, लेकिन हमारे राजस्थान के हिसाब से अगर प्रश्न आए तो याद रखना है पाली। सुंदा माता जालोर पढ़ा है हमने, प्रथम रोपवे भी है यहाँ और भालू अभ्यारण्य भी है। नागर शैली का अंतिम और सबसे भव्य मंदिर सोमेश्वर किराड़ू में है, गुर्जर प्रतिहार कालीन, प्रतिहारों की राजधानी। पंचायतन शैली का प्रथम उदाहरण राजस्थान में ओशिया का हरिहर मंदिर और भारत में पहला उदाहरण देवगढ़ झांसी का दशावतार मंदिर है, लेकिन राजस्थान में हरिहर मंदिर है जो कि ओशिया में है, ओशिया मतलब कि जोधपुर। और ओशिया में ही सचियाई माता है, वो आपको याद रखना है। नाकोड़ा भैरोजी कहाँ है तो बालोतरा बाड़मेर। यही जो मुख्य मंदिर है उनका वर्णन है। आप बहुत अच्छे से इनके नोट्स बनाकर कंप्लीट याद करेंगे, ऐसी उम्मीद है मुझे। ओके, धन्यवाद।